हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel student help Hindi के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही कॉलेज के लेटेस्ट अपडेट को इस चैनल पर लाते रहते हैं। इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं pandit sundarlal sharma open university के द्वारा बीएड और d.el.ed के छात्रों के ऑनलाइन आवेदन की तिथि और प्रवीण सूची को लेकर यहाँ पे एक नोटिस जारी किया गया है। तो इस पूरे वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि इस सूचना के द्वारा क्या-क्या यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। अब डायरेक्टली बात करते हैं इस नोटिस के बारे में। तो यह नोटिस आप देख सकते हैं कि 31/5/2021 को जारी किया गया है, जिसमें लिखा गया है बीएड और d.el.ed पाठ्यक्रम हेतु प्रवेश की संशोधित तिथि। तो जिसमें सबसे पहले तिथियों के बारे में बात करें तो उसमें है ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की तिथि। तो आपको पता ही होगा कि 13 अप्रैल 2021 से यह चालू हो गया था आवेदन करना। और आवेदन की लास्ट डेट के बारे में बात करें तो वह है 31 जुलाई। और अगर आप 31 जुलाई तक किसी भी कारण से नहीं भर पाते हैं तो आपको विलंब शुल्क दो सौ रुपये पे करके यहाँ पे 1 अगस्त से 15 अगस्त के बीच में यहाँ पे टाइमिंग दिया जाएगा आवेदन करने के लिए। और यहीं पे बात करें प्रवेश पत्र डाउनलोड प्रारंभ होने की तिथि के बारे में तो वो है आपका 21 अगस्त से आपका पेपर डाउनलोड होने का प्रोसेस चालू हो जाएगा। इसके बाद बात करें आपका बीएड और d.el.ed प्रवेश परीक्षा के डेट के बारे में तो आपका 5 सितंबर से लगभग आपका एग्जाम चालू हो सकता है। और यहाँ पे बात करें मॉडल उत्तर जारी करने एवं दावा आपत्ति प्रस्तुत करने की तिथि के बारे में तो आपका 6 सितंबर से संभावित हो सकता है। उसके बाद बात करें यहाँ पे परीक्षा प्रारंभ घोषणा के बारे में, मतलब आपका रिजल्ट कब तक आ जाएगा, तो आपका रिजल्ट यहाँ पे 10 सितंबर तक आपका लगभग आ सकता है। और यहाँ पे दावा आपत्ति की अंतिम तिथि के बारे में बात करें तो आपका 11 से 15 सितंबर के बीच में आप दावा आपत्ति कर सकते हैं। और अगर आपका प्रवेश परीक्षा किसी कारणवश नहीं हो पाता है तो आपका जो परीक्षा परिणाम घोषणा की डेट दी गई है वो यहाँ पे है 24 अगस्त 2021। और दावा आपत्ति करने की अंतिम तिथि यहाँ पे 25 से 30 अगस्त तक दी गई है। दावा आपत्ति करना है आपको किसी प्रकार का तो आप यहाँ पे ईमेल एड्रेस दिया गया है pssou online at the rate Gmail dot com, उस पर आप डायरेक्टली यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दावा आपत्ति का निराकरण एवं अंतिम प्रवीण सूची का प्रकाशन करने का डेट यहाँ पे बात करें तो 7 सितंबर तक संभावित हो सकता है। अब बात करते हैं प्रवीण सूची हेतु क्या-क्या यहाँ पे नियम होने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं d.el.ed के बारे में। तो अगर आपका जो d.el.ed का प्रवीण सूची तैयार होगा वो आपका ट्वेल्थ बेस पे होने वाला है। और अगर आपका ट्वेल्थ का मार्क्स अगर किसी भी कारण से सेम हो जाता है तो उस स्थिति में आपका टेंथ का मार्क्स को देखा जाएगा। और अगर आपका टेंथ का मार्क्स भी सेम हो जाता है तो उसमें आपका अनुभव देखा जाएगा, जिसका अनुभव सबसे ज़्यादा होगा उसको यहाँ पे प्राथमिकता दी जाएगी। और यहाँ पे एक और मेन पॉइंट के बारे में बात करें तो अगर आप अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और विकलांग कैटेगरी में आते हैं तो आपको यहाँ पे अंकों में छूट भी दी जाएगी और आपका सीट आरक्षण भी यहाँ पे सरकार के द्वारा यहाँ पे लागू होगा। अब बात करें बीएड के प्रवीण सूची हेतु यहाँ पे क्या-क्या नियम होने वाले हैं, तो जो आपका बीएड का प्रवीण सूची बनाया जाएगा वो आपका स्नातक एवं स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम के मार्क्स के हिसाब से यहाँ पे बनाया जाएगा। और अगर आपका स्नातक एवं स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम का मार्क्स यहाँ पे सेम हो जाता है तो उस स्थिति में आपका ट्वेल्थ का मार्क्स को यहाँ पे देखा जाएगा। और अगर आपका ट्वेल्थ का मार्क्स भी यहाँ पे सेम हो जाता है तो आपका टेंथ का मार्क्स को यहाँ पे देखा जाएगा। और अगर आपका टेंथ का मार्क्स भी अगर सेम हो जाता है तो यहाँ पे आपका अनुभव देखा जाएगा, जिसका अनुभव सबसे ज़्यादा होगा उसको यहाँ पे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी। और अगर आप अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और विकलांग कैटेगरी वाले हैं तो आपको यहाँ पे अंकों में छूट दी जाएगी और आपका सीट आरक्षण भी राज्य सरकार के द्वारा यहाँ पे नियम लागू हो जाएगा। इस सूचना में बस इतना ही कुछ दिया हुआ है। अगर आपको इसको पढ़ना है तो आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। जो भी कुछ मेरे से छूट गया होगा उसको भी आप पढ़ के यहाँ पे समझ सकते हैं। और अगर आपको इस Video को लेकर किसी प्रकार का कन्फ्यूज़न या फिर डाउट है तो आप उसको कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस Video में सिर्फ इतना ही। अगर ये Video आपको अच्छा लगा हो तो Video को लाइक करना, Video को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि आपको ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन के द्वारा मिलते रहें।